पब्लिक टीवी आपकी आवाद मुरदबाद जन्पद में सौमबार सुभे हुए सड़क हाद से बेहुई चार की मौद से दोशी टी आई धर्मेंदर राठोर सही तीन पुलिस कर्मी और दो होंगार्ड के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया था ती आई को पुलिस ने गिराफ़तार कर आज जेल भेज़ दिया एक पुलिस कर्मी और दो होंगार्ड अभी भी फरार है ती आई के साथ अवेदरूप से वाहनों से वसूली करने वालों में एक पुलिस कर्मी की मौथ हो गई और एक ट्रेफिक कर्मी घायल हो गया था ती आई अपने निजी वाहन से मुरदबाद से भागने की कोशिस करते समय मैना ठेट थाने में पुलिस ने सौमबार की शाम हिरासत में लिया था, हादसे में 19 लोग घायल हुए थे बीते सौमबार नेशनल हाईवे 9 पर मजोला ठाना छेतर में सुबह टक्कर लगने के बाद बस और पिक अप पलट गई थी, इस हादसे में चार लोगों की मौत हो गई, करीब 19 लोग घायल हुए थे हादसे की जानकारी मिलने पर प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुँच गए थे, इस थानिये लोगों ने जलादिकारी और स्सपी से टी धर्मेंदर राठोर के द्वारा वाहन चेकिंग के नाम पर अवैद वसूली की शिकायत भी की थी, स्सपी पवन कुमार ने चेकिं धर्मेंदर जिंग राठोर को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और आज उसे जेल भेज दिया है कल सुबे हाइवे पर एक बस और एक पीकप के बीच में एक्सिडेंट हुआ था, जिसमें चार लोगों की मिलती हुई, इसमें एक ट्राफिक पुलिस का कॉंस्टेबर भी शामिल था जाच की गई तो पाया गया थी मौकी पर ट्राफिक इंस्पेक्टर धिरमिंदर राठोर और उनके सहकर्मी मौझूद थे, उनके द्वारा अवैद रूप से वहाँ पर वसूली की जा रही थी, वहां से गुजर रही बस को उन्होंने अतानक रुपने का इसारा किया, बस ब्रेक लगाया जिसी प्रम में वो अनियंद्रित हो गई और एक्सिडेंट होने के तुरंदवाद टियाई और उनके सहकर्मी वहां से फरार हो गया, वुक्त करम में थाना मजवाला पे मुकदमा पंजिकृत किया गया, टियाई को गिरफतार कर लिया गया है और उनको जेल पब्लिक टिवी आपकी आवाद